जब आप पला कांशार हित कर्म करेंगे तो आपको मुक्ति का मौक्ष का आनंद मिलेगा उस कर्म को करने में बड़ी सरलता से बहुत कुछ रूप अंत्रण अपने भीतर कर सकते हैं ये कृष्ण की गीता अद्भो द्यांत है लोग मैं से पूछते हैं घृष्ण कर्म पिक संभीक याइए रूपने कुछ ठीजायव 1998 कर ना तब वर प्रयूआ अगयोग का अर्थ क्या होता है आप समझे कर्म योग का अर्थ है 260 क कर्योग का अर्थ है कामना रहित कर्म फला कांग्षा रहित कर्म यानि कर्म तो हो लेकिन उसमें फल की आकांग्षा हट जाए और मैं आप से कहना चाहता हूँ फला कांग्षा रहित कर्म करने से पुड्य मिलेगा सुख मिलेगा परिडाम मिलेगा आत्म ग्यान मिलेगा आत्म साक्षातकार मिलेग करेंगे तो आपको मुक्ति का मोक्ष का आनंद मिलेगा उस कर्म को करने में यह बड़ी प्रितिकर बात है आप प्रैक्टिस करके देखो आप अपने जीवन में खुब कर्म करो लेकिन आकांग्षा गुरुजी पे छोड़ दो आप देखो आपका काम करना ही अपने में और फिर करते करते आपको ऐसा स्वाद लगेगा कि आप फलकी आकांग्षा करने के चक्कर में पढ़ेंगे ही नहीं बड़ी सरलता से बहुत कुछ रूप अंत्रण अपने भीतर कर सकते हैं यह कृष्ण की गीता अद्भूत ग्रंथ है और ग्रंथ तब तक अर्थ हीन है ज जिन्दिगी भर गीता को पढ़ते रहें गीता कभी आपके प्राणों में धड़केगी नहीं धड़केगी कब जब कोई जीवंद गुरू जिसने उसका स्वाद चखा है वो आपको उसका स्वाद उपलब्द कराने की दिशा में आपको सक्रिय कर दे गदिशील कर दे और आपके भीतर भी प्यास पैदा कर दे कि आप उस सूत्र को उस मर्म को उस विग्यान को आत्मसात करने के लिए प्रेडित हो जाएं आपका कदम उठ जाएं इसलिए मैंने सूचा कि आपको इस अधुभुद अम्रित से अवश से आत्मसात कराने की चेस्टा करूँ तो मैंन में रस पैदा करेगा आनंद की रसधार पैदा करेगा लोग मुसे पूछते हैं गुर्देव फलाक आंग्शा रहित कर्म संभो कैसे थोड़ा समझने में मुश्किल है लेकिन मैं समझाने की चेस्टा कर सकता हूं क्योंकि मैं रोज रोज इसका स्वाद चकता रहता हूं और चब आप फलाक आंग्शा रहित कर्म करते हैं तो आपके कर्म करने की सैली कर्म करने का ढंग और कर्म करने की कुषलता कई गुना बढ़े जाती है बगवान कृष्ण कहते है योगा करम सुकोषलम अपने कर्म को अतिशय कुषलता के साथ कर लेना ये योग है और कर्म को प कर्म को पूर्ण कुसलता के साथ करना तब्यू संभव है जब आपका कर्म फल की आगंशा से रही तुम्जाए।